2019 के लोकसभा चुनाव को देखने के बहुत नज़रिए हैं, पर कुछ जानकार भाजपा की बड़ी जीत के पीछे महिला वोटरों के समर्थन में बड़ी वजह मानते हैं। कई लोगों का मानना है कि महिलाओं ने न सिर्फ इस चुनाव में बड़ी भूमिका निभाई, बल्कि बड़ी संख्या में भाजपा को समर्थन भी दिया। मोदी सरकार की लोकप्रिय उज्ज्वला योजना से बड़े पैमाने पर ग्रामीण महिलाओं को गैस सिलेंडर मिले और कई जानकार मानते हैं कि इससे महिलाओं में भाजपा का समर्थन बढ़ा। चुनाव बाद के सीएसडीएस सर्वेक्षण से अंदाजा मिलता है कि उज्ज्वला योजना का फायदा चौंतीस फीसदी परिवारों को हुआ है और उनमें से एक बड़ी संख्या में लोग जानते थे कि ये योजना मोदी सरकार चला रही है। हो सकता है कि इस वजह से भी महिलाएं वोट देने के लिए पहले से ज़्यादा संख्या में निकली। हालांकि पुख्ता तौर पर यह नहीं माना जा सकता कि योजनाओं का फायदा लेने वाले वोटर हमेशा सत्ताधारी पार्टी को ही वोट देते हैं। चुनाव के बाद सीएसडी की ओर से किए गए चुनाव सर्वेक्षण ये संकेत देते हैं कि भाजपा के महिला और पुरुष वोटरों में संख्या का फर्क घटा है, लेकिन भाजपा महिलाओं की मुकाबले पुरुषों में ज़्यादा लोकप्रिय है। 2019 लोकसभा चुनाव में भाजपा का वोट शेयर सैंतीस फीसदी था, जबकि उसे वोट देने वाली महिलाओं में से छत्तीस फीसदी के वोट मिले। वहीं पुरुष वोटरों में से उनचालीस फीसदी ने भाजपा को चुना है। हालांकि ये चुनाव इसी चुनाव की बात नहीं है, भाजपा हमेशा महिलाओं के मुकाबले पुरुष वोटरों में अधिक लोकप्रिय रही है। 2004 के बाद हुए लोकसभा चुनाव के आंकड़े भी इसी ओर संदेश देते हैं। महिलाओं का वोटिंग पैटर्न 2019 के चुनाव में कमोबेश वैसा ही रहा, लेकिन लोगों का ध्यान इस ओर जाना चाहिए कि इस चुनाव में महिलाओं के चुनावों में भागीदारी के तरीके में बड़ा बदलाव हुआ। ये महत्वपूर्ण बात है, ये पहला लोकसभा चुनाव है जिसमें महिलाओं और पुरुषों ने बराबर संख्या में वोट किया है। 2019 के चुनाव में कुल छाछठ दशमलव आठ फीसदी मतदान हुआ। छाछठ दशमलव आठ फीसदी पुरुष वोटर मतदान के लिए बाहर निकले और महिला वोटरों का फीसदी भी इतना ही रहा। महिलाओं और पुरुषों दोनों को मताधिकार एक साथ ही मिला था, लेकिन चुनावों में महिलाओं में मतदान प्रतिशत हर बार पुरुषों के मुकाबले कम ही रहता था। आज़ादी के बाद हुए कुछ लोकसभा चुनावों में दोनों के बीच मतदान प्रतिशत का अंतर 12 से 14 फीसदी तक था। 2004 के चुनावों तक ये 9 से 10 फीसदी पर आ गया था। 2009 में इसमें 4 फीसदी की गिरावट हुई और 2014 में ये अंतर महज एक दशमलव छः फीसदी रह गया था, लेकिन 2019 में ये बराबरी पर आ गया है। अहम बात ये भी है कि बहुत सारे प्रदेश ऐसे भी हैं जहां महिलाओं ने पुरुषों से अधिक मतदान किया, मसलन अरुणाचल प्रदेश, बिहार, गोवा, हिमाचल प्रदेश, केरल, मणिपुर, मेघालय, नागालैंड, उड़ीसा, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल, झारखंड और उत्तर प्रदेश ऐसे ही प्रदेश हैं।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.